नमस्कार, इजी लर्निंग ट्रे जूनियर में आपका स्वागत है, आज सुनिये रवींद्रनाथ ठाकुर की लिखी कहानी एक रात, एक ही पाठ शाला में सुर्बाला के साथ पढ़ा हूँ और बाउ बाउ खेला हूँ, उसके घर जाने पर सुर्बाला की मा मुझे बड़ा करती, और हम दोनों को साथ बिठा कर कहती, वाह, कितनी सुन्दर जोड़ी है, छोटा था, किन्तु बात का अभिप्राय प्रायह समझ लेता था, सुर्बाला पर अन्यसर्वसाधारण की अपेक्षा, मेरा कुछ विशेश अधिकार था, ये धारणा मेरे मन में बधमूल हो गई थी, इस अधिकार मद से मत्त होकर उस पर मैं शासन और अत्याचार न करता हूँ, ऐसी बात न थी, वह भी सहिश्नुभाव से हर तरह से मेरी फर्माईश पूरी करती और दंड वहन करती, मुहले में उसके रूप की प्रशंसा थी, किन्तु बरबर बालक की दृष्टी में उस सौंदर्य का कोई महत्व नहीं था, मैं तो बस यही जानता था, कि सूरबाला ने अपने पिता के घर में मेरा प्रभुत्व स्वीकार करने के लिए ही जन्मलिया है, इसलिए वह विशेश रूप से मेरी अवहेलना की पात्री है, मेरे पिता चौधरी जमीनदार के नायब थे, उनकी इच्छा थी, मेरे काम करने योग्य होते ही मुझे जमीनदारी सरिष्टे का काम सिखा कर कहीं घुमाशता गिरी दिला दें, किन्तु मैं मन ही मन इसका विरोधी था, हमारे मुहले के नील रतन जिस तरह भाग कर कलकत्ता में पढ़ना लिखना सीख कर कलक् का नाजिर ना बन सका तो जजी अदालत का हेड कलर्क हो जाऊंगा, मैंने मन ही मन यह निश्चे कर लिया था, मैं हमेशा देखता कि मेरे पिता इन अदालत जीवियों का बहुत सम्मान करते थे, अनेक अवसरों पर मचली तरकारी, रुपए पैसे से उनकी पूजार्च ना करनी पड़ती, ये बात भी मैं बाल्य अवस्था से ही जानता था, इसलिए मैंने अदालत के छोटे कर्मचारी यहां तक की हरकारों को भी अपने हृदय में बड़े सम्मान का स्थान दे रखा था, ये हमारे बंगाल के पूज्य देवता थे, 33 कोटी देवताओं के छोटे नवीन संसकरण, कार्य सिध्धी लाभ के संबंध में स्वयम सिध्धिदाता गणेश की अपेक्षा, इनके प्रती लोगों में आंतरिक निर्भरता कहीं अधिक थी, अतैव पहले गणेश को जो कुछ प्राप्त होता था, वह आजकल इन्हें मिलता था, नील रत्न के द्रि थोड़ी बहुत सहायता मिलने लग गई, पढ़ना लिखना नियम पूर्वक चलने लगा, इसकी अतिरिक्त मैं सभा समितियों में भी योग देता, देश के लिए प्राण विसर्जन करने की ततकाल आवश्यक्ता है, इस विशय में मुझे कोई संदेह न था, किन्तु यह द के हाती थे, कम उम्र में ही प्राण बुद्धी रखने वाले कलकत्ता वालों की तरह हर चीज का मजाक उडाना हमने नहीं सीखा था, इसलिए हम लोग चंदे की किताब लेकर भूखे प्यासे, दोपहर की धूप से, दर-दर भीख मांगते फिरते, किनारे खड़े होकर अक्षन देखकर हमें गमवार कहते, आया तो था नाजिर सर्रिष्टेदार बनने, पर मैजनी गैरी बाल्डी बनने की तैयारी करने लग गया, इसी समय मेरे पिता और सुर्बाला के पिता ने एकमत होकर सुर्बाला के साथ मेरा विवाह कर देने का निश्चय किया, मैं पं धीरे धीरे निकली जा रही थी, पर मैंने मन ही मन यह प्रतिग्या कर ली थी कि आजीवन अविवाहित रहकर स्वदेश के लिए मर मिटूंगा, मैंने पिता से कहा, पढ़ाई पूरी किये बिना मैं विवाह नहीं कर सकता, लोस, दो चार महीने के बाद ही खबर मिली कि वकी राम लोचन बाबू के साथ सुर्बाला का विवाह हो गया है, मैं तो पतित भारत की चंदा वसूली के काम में व्यस्त था, मुझे यह समाचार अत्यंत तुच्छ मालूम पड़ा, एंट्रेंस पास कर लिया था, फर्स्ट येर आर्ट्स में जाने का विचार था, कि तभी पिता की मृत्यू हो गई, परिवार में मैं अकेला नहीं था, माता थी और दो बहने, अतैव कॉलेज छोड़ कर काम की तलाश में निकलना पड़ा, बहुत कोशिशों के बाद, नोआखाली डिवीजन के एक छोटे से शहर के एंट्रेंस स्कूल में असिस्टैंट मास्टर क पद मिला, सोचा, मेरे उपयुक्त काम मिल गया, उपदेश तथा उत्सा प्रदान करके प्रत्येक विद्यार्थी को भावी भारत का सेनापती बना दूँगा, काम आरंभ कर दिया, देखा भारत वर्ष के भविश्य की अपेक्षा, आसन इम्तहान की चिंता कहीं ज्यादा की जाती थी, छात्रों को ग्रामड और एलजेब्रा के बाहर की कोई बात बताते ही, हेड्मास्टर नाराज हो जाते, दो एक महीने में मेरा उत्साह ठंडा पड़ गया, हमारे जैसे प्रतिभाहीन लोग घर में बैठ कर तो अनेक प्रकार की कलपनाएं करते रहते हैं, परं अध्या को भर पेट चारा पाकर ही संतुष्ट रहते हैं, फिर कूद फांद करने का उत्साह नहीं बचता, आग लगने के डर से एक नएक मास्टर को स्कूल में ही रहना पड़ता, मैं अकेला था, इसलिए यह भार मेरे ही उपर आ पड़ा, स्कूल के बड़े आठ चाला से सटी हुई एक जोंपडी में मैं रहता, स्कूल बस्ती से कुछ दूर एक बड़ी पुश्कनी के किनारे था, चारों ओर सुपारी, नारियल और मदार के पेड, तथा स्कूल से लगे आपस में सटे हुए नीम के दो पुराने विशाल पेड चाया देते रहते, अभी तक मैं ने एक बात का उलेक नहीं किया, न मैंने उसे उस योग यही समझा, यहां के सरकारी वकील राम लोचन राय का घर हमारे स्कूल के पास ही था, और उनके साथ, उनकी स्त्री, मेरी बाल ले सकी सुर्बाला थी, यह मैं जानता था, राम लोचन बाबू के साथ मेरा परिचय के कारण उस विशय में कुछ कहना उचित न समझा यही नहीं सुर्बाला किसी समय मेरे जीवन के साथ किसी रूप में जुड़ी हुई थी यह बात मेरे मन में ठीक तरह से उठी ही नहीं एक दिन छुट्टी के रोज रामलोचन बाबू से भेंट करने उनके घर गया था याद नहीं किस विशय पर बातचीत हो रही थी शायद वर्तमान भारतवर्ष दुर्व्यस्था के संबंध में यह बात ना थी कि वे उसके लिए विशेश चिंतित और उदास थे किन्तु विशय ऐसा था कि हुक्का पीते पीते उस पर एक डेड़ घंटे तक यों ही शौकिया द संद से कोई कौतूहल पूर्ण आँखें मुझे देख रही हैं मुझे ततकाल वे आँखें याद ही आई विश्वास सरलता और बालसुलभ प्रीती से चल चलाती दो बड़ी-बड़ी आँखें काली-काली पुतलियां घनी-काली-पलकें और स्थिर स्निक्ध-द्रिष्ट सहसा मेरे हृत-पिंड को मानो किसी ने अपनी कड़ी मुठी में भीच लिया। वेदना से मेरा अंतर जंजना उठा। लोटकर घर आ गया किन्तु वह व्यथा बनी रही। पढ़ना लिखना जो भी करता किसी तरह मन का भार दूर न हो पाता। शाम के समय मैं कुछ शांत च अच्छा से ही छोड़ दिया था। वह क्या मेरे लिए ही बैठी रहती। मन के भीतर से कोई बोला। उस समय जिसे चाहते ही पा सकते थे अब उसे सिर्पटक कर मर जाने पर भी एक बार देखने तक का अधिकार तुम्हें नहीं मिल सकता। बाल्य अवस्था की वह सुरबाल तुम्हारे कितने ही निकट क्यों न रहे। चाहे तुम उसकी चूडियों की खनक सुनते रहो, उसके बालों की सुगंध की महक पाते रहो, किन्तु तुम्हारे बीच में एक दीवार बराबर बनी रहेगी। मैंने कहा, जाने भी दो, सुरबाला मेरी कौन है। उत्तर मिला आज सुरबाला तुम्हारी कोई नहीं है, लेकिन सुरबाला तुम्हारी क्या नहीं हो सकती थी। बस दो एक रटे रटाए मंत्र पढ़कर सुरबाला को पलक मारते ही, एक छपटरे में धर्ती के और सब लोगों से चीन ले गया। राम लोचन के घर की दीवारों में जो सुरबाला थी, वह राम लोचन की भी अपेक्षा मेरी अधिक थी। यह बात मैं किसी भी प्रकार मन से नहीं निकाल पाता था। शायद ये बात असंगत थी, फिर भी अस्वाभाविक नहीं थी। तब से और किसी भी काम में मन नहीं लग सका। दोपहर के समय क्लास में जब छातर गुन गुनाते रहते, बाहर सन्नाटा चाया रहता। नीम की निमबॉलियों की महक होती तब भी मन बड़ा अजेल हो जाता। संध्या समय पुषकरिणी के किनारे सुपारी नारियल के व्रिक्षों की अर्थ हीन मरमर्ध्वनी सुनते सुनते सोचता। मनुष्य समाज एक जटिल भ्रम जाल है। ठीक समय पर ठीक काम करना किसी को नहीं सूचता। बाद में समय पर अनुचित वासना लेकर अस्थिर होकर मर जाता है। तुम्हारे जैसा आदमी सुर्बाला का पती होकर आजीवन बड़े सुख से रह सकता था। तुम तो होने चले थे गैरी बाल्डी। और अंत में हुए एक देहाती स्कूल के असिस्टेंट मास्टर। और राम ल सन्न रहता, उस दिन सुर्बाला के लिए गहने बनवा देता। अपने मोटी थुल्थुली देह पर अचकन डाले, वह परम संतुष्ट रहता। वह कभी भी तालाप के किनारे बैठकर आकाश के तारों की ओर देखता हुआ, आहें भरते हुए शाम नहीं गुजारता। एक बड़े मुकद्दमे में राम लोचन कुछ दिन के लिए बाहर गया था। अपने स्कूल भवन में मैं जिस तरह अकेला था, शायद उस दिन सुर्बाला भी अपने घर में उसी तरह अकेली थी। मुझे याद है, उस दिन सोमवार था। सवेरे से ही आकाश में बादल दस बजे से टपटब बारिश शुरू हो गई थी। आकाश की दशा देखकर हैड मास्टर ने जल्दी छुटी कर दी। काले काले मेग सारे दिन आकाश में घूमते रहे। दूसरे दिन तीसरे पहर से मूसलाधार बारिश शुरू हुई और आंधी चलने लगी। ज्यों ज सोने का प्रैल करना व्यर्थ था। खयाल आया, इस दुर्योग के समय सुर्बाला घर में अकेली है। हमारा स्कूल भवन उनके घर की अपेक्षा कहीं अधिक मजबूत था। कई बार मन में आया। उसे स्कूल भवन में बुला लाओं और मैं पुशकरिणी के किनारे रात प्रितालूं। किन्तु किसी भी तरह तय नहीं कर पाया। रात एक डेड़ पहर गई होगी कि सहसा बाढ़ आने की आवाज सुनाई पड़ी। समुद्र बढ़ा आ रहा था। घर से बाहर निकला। सुर्बाला के घर की ओर चला। रास्ते में अपनी प्रिशकरिणी का किन किनारा पड़ा। वहां तक आते आते पानी मेरे घुटनों तक पहुँच गया था। मैं ज्यों ही किनारे पर जाकर खड़ा हुआ त्यों ही एक और तरंग आ पहुँची। हमारे तालाब के किनारे का एक हिस्सा लगभग 10-11 हाथ उंचा था। जिस समय मैं किनारे पर चढ उसी समय विपरीत दिशा से एक और व्यक्ति भी चढ़ा। व्यक्ति कौन था यह सिर से लेकर पैर तक मेरी संपूर्ण अंतरात्मा समझ गई थी। और उसने भी मुझे पहचान लिया था। इसमें मुझे संदेह नहीं। और तो सब कुछ डूबा हुआ था। केवल बात करने में भी हानी नहीं थी, किन्तु एक भी शब्द न निकला। दोनों केवल अंधकार की ओर ताकते रहे। आज संसार छोड़कर सुर्बाला मेरे पास आकर खड़ी थी। मुझे छोड़कर आज सुर्बाला का कोई नहीं था। कबसे बीते हुए उस शैशवकाल में सुर्बाला किसी जन्मांतर के बाद किसी प्राचीन रहस्यांदकार पर उतराती हुई इस सूर्य चंद्रा लोकित जना कीर्ण पृत्वी के ऊपर मेरी ही बगल में आकर खड़ी हुई थी। जन्म स्त्रोत ने उस नवकलिका को मेरे पास लाकर फेंग दिया था। मृत्य स् आये, पतिपुत्र, घर धंजन को लेकर सुर्बाला चिरकाल तक सुख से रहे। मैंने इसी रात में महाप्रलय के किनारे अनंत आनंद का स्वाध पा लिया। रात समाप्त होने को आई। आंधी थम गई, पानी उतर गया, सुर्बाला बिना कुछ कहे घर चली गई, मैं भी बिना कुछ कहे अपने घर चला आया। मैंने सूचा, मैं नाजिर भी नहीं हुआ, सरिष्टेदार भी नहीं हुआ, गैरी बाल्डी भी नहीं हुआ, मैं एक तूटे-फूटे स्कूल का असिस्टेंट मास्टर रह गया। मेरे इस संपूर्ण जीवन में केवल क्षन भर के लिए एक अनंत रात्रिका उदै हुआ था। शायद वही जीवन की एक मात्र चरम सार्थकता थी। आप सुन रहे थे रवींद्रनाथ ठाकुर की लिखी कहानी एक रात। झाल झाल झाल